Good afternoon friends. So ऐसा है, हाँ गुड आफ्टरनून, गुड आफ्टरनून। थोड़ा एक बार मैं आपको आज की क्लास में बताऊंगा कि हम क्या पढ़ने वाले हैं, कैसे क्या पढ़ने वाले हैं। आज हम Subject के ऊपर चर्चा करेंगे, थोड़ा बहुत डिस्कशन करेंगे, थोड़ा मेरे बारे में भी बता दूंगा। वैसे तो कई लोग जानते हैं मुझे, बट कई लोग नहीं भी जानते हैं, तो उस हिसाब से मैं थोड़ा मेरे बारे में भी बता दूंगा। और आज की क्लास थोड़ी शॉर्ट रखूँगा मैं, क्योंकि मेरे यहाँ एक्चुअली इलेक्ट्रिसिटी का आज थोड़ा दिक्कत चल रही है, बार बार आ रही जा रही है, सो इसीलिए फ्लक्चुएशन बहुत ज़्यादा है। सो इसीलिए आज अपन सिर्फ थोड़ी बहुत बातें करेंगे और कल से अपन फिर पढ़ाई जो है वो मेनली चालू करेंगे। तो आज मैं सिर्फ आपको थोड़ा बहुत मेरे बारे में बता देता हूँ। जैसा कि आप जानते हैं, मेरा नाम शशांक शर्मा, मैं भी एक सीए हूँ। तो जाहिर सी बात है, आपको सीए पढ़ रहे हैं, आप सीए का कोर्स कर रहे हैं तो सीए लोग ही पढ़ाएंगे। सो मैं भी सीए हूँ। एफसीए बोलते हैं, FCA means fellow chartered accountant. So जिनको फाइव इयर्स प्लस हो जाते हैं इन प्रैक्टिस वो लोग। हाँ, thank you, thank you. So पिया का बोलना है nice to meet you again. So foundation batch के भी कुछ बच्चे हैं, सो देख के अच्छा लग रहा है। कई लोगों के तो नाम देखते से मैं पहचान जा रहा हूँ। <laughs> सो अच्छा है। हाँ, सो अपने माइक्स बंद रखें। हाँ, सो मैं भी एक सीए हूँ और एफसीए हूँ। सो काफ़ी टाइम हो चुका है, अब तो टेन इयर्स का एक्सपीरियंस हो चुका है। इसके अलावा मैंने बीकॉम भी किया हूँ। बीकॉम, बीकॉम बोलते हैं इसको, तो ज़्यादा काम का नहीं होता बट फिर भी करते हैं। फिर इसके अलावा मैंने डीसा किया हूँ, DISA diploma in information systems audit. और इसके अलावा और भी बहुत सारे पोस्ट क्वालिफिकेशन कोर्सेज किया हूँ, लेकिन वो नाम के साथ नहीं लिखे जाते हैं, सो वो इसीलिए यहाँ पे नहीं लिखा जाता। हाँ, सो कृष्ण का बोलना है, कृष्णला का बोलना है कि एक शायरी से शुरुआत हो जाए, तो नहीं, आगे लेंगे ना अपन, सब चीज़ें देखेंगे अपन। तो हाँ, कृष्णल, कृष्णल का बोलना है, हाँ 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 हाँ, चलो ठीक है। सो <laughs> हाँ, सो आपके नाम भी इतने बड़े बड़े हैं, आजकल के ज़माने में इतने बड़े नाम देखने को नहीं मिलते। सो खैर आपका नाम बड़ा है तो आप और बड़ी प्रसिद्धि अचीव करें। सो एक राज राजेश्वर है, एकदम नाम में ही राज है और उसमें भी राजेश्वर है। आहा हा, सही है। सो शायरी देखेंगे अपन, पहले मैं थोड़ा बहुत बता तो दूं अपने बारे में, अपनी क्लासेस के बारे में।
सो, ये भी पढ़ा हूँ मैंने, डीसा लोग रहते हैं, पढ़ते हैं, पढ़ने की इच्छा चलती रहती है, तो इच्छाएं कभी ख़त्म नहीं होती मेरे दोस्त। आपकी भी इच्छा होगी सीए कर लिया और भी कुछ पढ़ लेते हैं, और भी कुछ पढ़ लेते हैं, तो ऐसी इच्छा होगी, नहीं होती, किसी की नहीं होती। ये सब इसलिए करते हैं हम लोग क्योंकि इससे और काम मिलता है। जैसे मैं प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, सो प्रैक्टिस में क्या होता है ना, ऑफिस में काम इससे बढ़ता है, तो हम लोग जैसे ये नए नए कोर्सेज करते रहते हैं तो इससे और अच्छे अच्छे नए नए काम अपने को सीखने को भी मिलते हैं और इवन हमको उससे इनकम भी होती है, तो वो मेन रीज़न होता है। तो ऐसा है। सो, जैसा कि मैंने बताया कि मैं एक प्रैक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटेंट हूँ, तो मैं प्रैक्टिस करता हूँ, खुद की मेरी ऑफिस है, ऑफिस में आर्टिकल्स होते हैं, एम्प्लॉयज़ होते हैं, काम करते हैं, वो है। इसके अलावा मैं टीचिंग में इन्वॉल्व हूँ पिछले दस साल से, तो पिछले टेन ईयर्स से एक्सपीरियंस है। सो काफ़ी टाइम से पढ़ा रहा हूँ, काफ़ी बच्चे पढ़ भी चुके हैं मुझसे, ये बैच के भी, और इवन आपके कुछ सीनियर्स होंगे वो भी, उन्होंने उनसे भी आपने नाम तो सुना ही होगा। जब आप इवन फाउंडेशन लेवल पे कहीं पढ़े होंगे, आपने बोले अरे शशांक सर, ऐसा रहता है, सो पता है आपको। तो खैर ये ईगो नहीं है, तो ठीक है, जो लोग जानते हैं उनको पता ही है। फिर इसके अलावा मैं शेयर्स का भी काम करता हूँ, शेयर्स ट्रेडिंग मैं खुद भी करता हूँ और इवन मेरे क्लाइंट्स हैं, पोर्टफोलियो वगैरह हम लोग मैनेज करते हैं, सो ये सब काम भी हम लोग करते हैं। इसके अलावा मैं बुक्स वगैरह लिखता हूँ, ऑथर हूँ, और बाकी और बाकी के काम करते रहते हैं छोटे मोटे। तो ये मेन काम हो गए कुछ। अब टीचिंग में जब हम बात कर रहे हैं तो टीचिंग में मैं क्या क्या पढ़ाता हूँ। सो टीचिंग में मैं सीए फाउंडेशन लेवल पे लॉ पढ़ाता हूँ, सीए इंटर लेवल पे अगेन लॉ पढ़ाऊँगा, और सीए फाइनल लेवल पे डायरेक्ट टैक्स जो होते हैं डीटी, तो वो पढ़ाता हूँ। तो टैक्सेशन है, इनकम टैक्स। सो अभी फ़िलहाल हम अगेन लॉ के ऊपर फोकस करेंगे। सीए इंटर में जो मैं लॉ पढ़ाऊंगा आपको, ये लॉ का पूरा नाम है corporate and other laws. So corporate and other laws पूरा सौ मार्क का पेपर है आपका, हंड्रेड मार्क्स का, पेपर नंबर टू कहलाता है। बहुत ही इंपॉर्टेंट Subject है आपके लिए। रियल लाइफ में जितना आपको लॉ काम आता है, टैक्स काम आता है, उतना अकाउंट्स भी नहीं आता। भले हम बोलते हैं हम चार्टर्ड अकाउंटेंट हैं, बट अकाउंट्स भी इतना काम नहीं आता। रियल लाइफ में आपको लॉ हो गया, टैक्सेशन हो गया, taxation is also a type of law, ये चीज़ें काम आती हैं। सो रियल लाइफ में आपके यहाँ कोई अगर क्लाइंट आएगा तो वो बोलेगा भैया मुझे कंपनी बनाना है। सो कंपनी कैसे बनाना, इसके बारे में पूछेगा। कंपनी की कोई फॉर्मेलिटीज़ हैं, कुछ फाइलिंग्स वगैरह करना है, ये चीज़ें आएगी रियल लाइफ में आपको। सो, ये सब चीज़ें आपकी प्रैक्टिकल चीज़ें होती हैं। सो, देखने को लगता है कि ये एक थेरोटिकल Subject है, बट अल्टीमेटली ये सबसे ज़्यादा प्रैक्टिकल Subject है। आपको रियल लाइफ में सबसे ज़्यादा कानून का इस्तेमाल करना है, लॉ का लॉ का आपको यूज़ करना है।
So corporate and other laws, already आपने कुछ चीज़ें पढ़ के आए हैं लॉ की, जैसे कि अब आपको पता है कि लॉ बहुत इंपॉर्टेंट Subject है क्योंकि ये तीनों लेवल पे होता है आपको, foundation, inter as well as final. So तीनों लेवल पे सिर्फ दो Subject आपको दिखते हैं, अकाउंट्स और लॉ, और दोनों जगह अकाउंट्स और लॉ, लॉ जो है वो सेकेंड पेपर होता है आपका, तो इंपॉर्टेंस आपको वहीं पे समझ में आता है, पूरा लिखना पड़ता है, डिस्क्रिप्टिव पेपर है। सो बहुत इंपॉर्टेंट Subject है जिसको आपको इवन स्कोर करना बहुत आसान हो जाता है। ऑफ कोर्स आप एकदम अगर बोलेंगे सर मुझे हंड्रेड में से हंड्रेड चाहिए तो ऐसा नहीं होता, हंड्रेड में से हंड्रेड मार्क्स नहीं मिलते यहाँ पे। हाँ, लेकिन आप नाइन्टीज़ तक जा सकते हैं। आप बोलेंगे सर लेकिन मुझे तो स्कूल में मिलते थे, सो स्कूल की बात अलग हो जाती है, सीए एग्जाम्स में इतने मार्क्स नहीं मिलते हैं। सो सीए एग्जाम में तो साठ मार्क बहुत हो जाते हैं, सिक्सटी मार्क्स यानी एग्जम्पशन हो जाता है, पता होगा आपको। वैसे तो चालीस मार्क ही बहुत हो जाते हैं, सो ये भी पता होगा आपको। सो चालीस मार्क की कीमत तुम क्या जानो सीए बाबू। सो सीए बाबू ही जानता है एक्चुअली चालीस मार्क की कीमत। तो चालीस मार्क क्या होते हैं, सो वो एक सीए स्टूडेंट को ज़्यादा अच्छे से पता है। तो फोर्टी मार्क्स भी अच्छे हो जाते हैं। सो मैं ये नहीं बोल रहा फोर्टी पे अपने को अटके रहना है, अपने को तो ज़्यादा स्कोर करना ही है, बट मैं आपको बता रहा हूँ इंपॉर्टेंस लॉ का। सो ये जो लॉ का Subject है ना, बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें हम क्या-क्या देखेंगे, इसमें हम सबसे पहले देखेंगे Corporate लॉ। Corporate लॉ जो है इसका मतलब है इसमें कंपनी से रिलेटेड रहेगी चीज़ें। हम चालू यहाँ से नहीं करेंगे, बट सबसे पहली चीज़ जो इसमें बताई है आपके कोर्स में, जो पार्ट ए है, दो पार्ट में इसको डिवाइड किया है, part A corporate law and part B other law. Corporate law में कंपनी के बारे में हम देखते हैं। ऑलरेडी आपने सेक्शन नंबर टेन तक पढ़ चुके हैं, अब आपको सेक्शंस क्या हैं ये सब भी थोड़ी बहुत चीज़ें पता है, बट इस पर भी मैं और चर्चा करूंगा। मैं ऐसा पढ़ाऊंगा जैसे कि हम एकदम जीरो से पढ़ रहे हैं, सो उस हिसाब से अपन पढ़ेंगे। सो कंपनी के बारे में हम देखेंगे, कंपनीज एक्ट है, कंपनीज एक्ट क्या है, उसमें क्या क्या दिया हुआ है। सो, आपने जो फाउंडेशन लेवल पे पढ़ चुके हैं, लगभग सब लोग फाउंडेशन होंगे, फाउंडेशन किए होंगे। कोई डायरेक्ट एंट्री से है क्या अपनी क्लास में, डायरेक्टली जो सीए इंटर में आया? क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी आते हैं, सो, दिख तो नहीं रहे। सो सीए फाउंडेशन के थ्रू ही आए हैं सब लोग, तो सबको पता है कि Corporate लॉ, कंपनी लॉ क्या है। अब ये जो कंपनी लॉ है, कंपनी लॉ में आपने जो फाउंडेशन लेवल पे पढ़ा था वो सिर्फ दस सेक्शन थे गिनती के। यहाँ पे आपको पढ़ना है सेक्शन नंबर वन से लेके वन फोर्टी एट तक। सो सिर्फ डेढ़ सौ सेक्शन आपको पढ़ना है यहाँ पे। वो जो आपने देखा था फाउंडेशन लेवल पे एकदम सिर्फ ट्रेलर था, छोटा सा पॉइंट था। यहाँ पे आपको ज़्यादा डीप में चीज़ें पढ़ना है, वन फोर्टी एट तक के पढ़ना है। क्या यहीं ख़त्म हो जाता है क्या एक्ट? तो नहीं, इसके आगे भी सेक्शन है वन फोर्टी नाइन से लेके फोर सेवेंटी तक के। सो ये जो सेक्शंस हैं, ये सेक्शंस आपको फाइनल लेवल पे पढ़ना है, ठीक है। सो यहाँ पे वन फोर्टी एट तक आपको कंप्लीट कर लेना है। दूसरा जो पार्ट है अदर लॉज। अब अदर लॉज यानी क्या, इसमें क्या क्या आएगा? सो, इसमें तो सबसे पहले आएगा कॉन्ट्रैक्ट। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट आपने जो देखे थे, जो आपने फाउंडेशन लेवल में शुरुआत किए थे कॉन्ट्रैक्ट से, जिससे आपको बहुत इंटरेस्ट आने लगा था, याद होगा आपको वो पहला कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का पहला क्लास, इवन उसके बाद जो कंटिन्यूसली अपन पढ़ते आए हैं या आपने जहाँ भी पढ़े होंगे, सो आपने पढ़े हैं कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, जो एक काफ़ी इंटरेस्टिंग सा एक्ट है। सो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट यहाँ भी है, बट वो नहीं है जो आपने ऑलरेडी पढ़ चुका है। यहाँ पे कौन से कॉन्ट्रैक्ट्स हैं? सो याद करो आपने contracts of indemnity and guarantee ये छोड़ा था, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी, थोड़ी बहुत जानकारी ज़रूर मिल गई थी आपको, बट अभी डीप में आपको समझने मिलेगा कॉन्ट्रैक्ट ऑफ इंडेमनिटी क्या है, गारंटी क्या है, कॉन्ट्रैक्ट ऑफ गारंटी, फिर contract of bailment, pledge and agency. ये चीज़ें आपको यहाँ पे देखना है। सिंपल से पॉइंट्स रहेंगे। हम एक्चुअली शुरुआत यहीं से करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से। क्यों? क्योंकि कंपनीज एक्ट में ना बहुत बदलाव होते हैं, चेंजेस होते रहते हैं कंटिन्यूसली, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में उतने नहीं होते हैं। तो कंपनीज एक्ट से अगर हम चालू करेंगे तो फिर से हमको अमेंडमेंट्स अलग से करना पड़ेगा, तो इसीलिए कंपनीज एक्ट अपन थोड़ा रुक के करेंगे, तब तक के आपके पूरे जो चेंजेस हैं जो एप्लीकेबल होने वाले हैं वो आपको पता लग जाएंगे। तो वो अपने बुक में ऑलरेडी इनकॉर्पोरेट कर लिए जाएंगे और अपन क्लास करते करते पूरे जो चेंजेस हैं, अमेंडमेंट्स हैं, वो भी साथ साथ में पढ़ लेंगे। ठीक है, सो इसीलिए कंपनीज एक्ट हम बाद में पढ़ने वाले हैं। अभी हम क्या पढ़ेंगे, तो हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से शुरुआत करेंगे, contract of indemnity, guarantee, bailment, pledge, agency. इसके बाद ये पार्ट जैसे ही खत्म होगा, फिर सेकेंड जो चीज़ इसमें आप पढ़ने वाले हो, नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट है एक। नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स आपने पढ़ा होगा अकाउंट्स में, चेक्स होते हैं, बिल्स ऑफ एक्सचेंज होते हैं, प्रॉमिसरी नोट होते हैं, इनकी थोड़ी बहुत अकाउंटिंग आपने पढ़ा है, बट ये कैसे होते हैं, कैसे क्या इनको पूरा किया जाता है, कैसे क्या पेमेंट किया जाता है, कैसे क्या वैलिडिटी डिसाइड होती है, सही कैसे तरीके से, तरीके से इसको सही से बनाया जा सकता है। तो ये सब चीज़ें हमको देखना है कि कैसा बना होना चाहिए, क्या होना चाहिए, क्या नहीं होना चाहिए। सो ये सब चीज़ें हमको यहाँ समझना है। चेक क्लियर कैसे होता है, सो उसका क्लियरिंग सिस्टम होगा, तो ये सब चीज़ें देखेंगे। फिर ये पार्ट से हम जैसे शुरुआत करेंगे, ये दो पार्ट अपना काफ़ी अच्छा खासा टाइम कवर करते हैं, इसमें लगभग वन मंथ लग जाता है। सो ये अपन कवर करेंगे दोनों चीज़ें। इसके बाद हम आ जाएंगे फिर कंपनीज एक्ट पे।
companies act. Companies act फिर पूरा कवर करेंगे। इसके अलावा और भी कानून है क्या? तो यस, अदर लॉज में और दो चीजें हैं। एक है general clauses act, general clauses act है। जनरल क्लॉजेस यानी कुछ आम बातें बताई गई है, उसमें कुछ जनरल पॉइंट्स बताए गए हैं। ये खास तौर पे आपको जो कानून है उसको इंटरप्रेट करने में हेल्प करता है। तो जनरल क्लॉजेस एक्ट ये देखेंगे। एंड फोर्थ जो पॉइंट रहेगा ये रहेगा इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट, यानी कानून को कैसे समझना है। कानून पढ़ते हैं हम तो कैसे क्या उसको समझेंगे, उसमें क्या दिया होता है, कैसे क्या उसका मीनिंग निकालना, तो ये सब चीज़ें। जैसे कि आपने फाउंडेशन लेवल पे पढ़ा था कंटिंजेंट कॉन्ट्रैक्ट वगैरह में कई चीज़ें मैंने बताया था कि ये चीज़ आपको इंटरमीडिएट लेवल पे मैं डीप में बताऊंगा। जैसे उसमें लिखा है कि शिप आएगी तो पैसे दिए जाएंगे, बट मैंने बोला था कि पैसे देंगे और गुड्स लेंगे, ये इंटरप्रिटेशन हमने क्यों लिया, वो चीज़ें आपको यहाँ पे समझने मिलेगी, ठीक है। और भी बहुत सारे ऐसे रूल्स होते हैं जो कि लिखे नहीं होते बट फिर भी आपको मानना पड़ता है, तो ऐसे रूल्स हम ये वाले एक्ट्स में पढ़ेंगे, ठीक है। सो ऐसा है। सो पहले हम ये दो चीज़ कंप्लीट करेंगे, contract act and negotiable instruments act, फिर हम शिफ्ट करेंगे कंपनीज एक्ट पे। कंपनीज एक्ट में अमेंडमेंट्स वगैरह भी होते रहते हैं जैसा कि मैंने आपको बताया। और ये जो कंपनीज एक्ट है इसके साथ साथ आपको रूल्स भी बहुत सारे होते हैं, एक्ट ही नहीं होता, सिर्फ रूल्स होते हैं, बहुत सारे रूल्स बताए होते हैं, वो रूल्स भी आपको साथ साथ में पढ़ना पड़ता है, उसमें भी काफ़ी चेंजेस होते हैं। हम यहाँ पे जो भी पढ़ेंगे ये पूरा एक्ट के फॉर्म में ही पढ़ेंगे, बेयर एक्ट से पढ़ेंगे। कंपनीज एक्ट जो पढ़ते हैं हम वो पूरा बेयर एक्ट से पढ़ेंगे। अब बेयर एक्ट मीन्स क्या? मीन्स जो कानून लिखा गया है एक्चुअल में वही आपके बुक में छापा हुआ है। तो आपके बुक में जो कानून की वर्डिंग्स है, actual wordings of the act, वो लिखी हुई है और वो हम समझेंगे, उसके हिसाब से यहाँ पे पढ़ाई करेंगे। अब इसीलिए हम पहले कंपनीज एक्ट देखेंगे, उसके बाद ये देखेंगे, क्योंकि ऑलरेडी एक्ट पढ़ा है तो आपको समझ में आएगा कि हाँ हमने ये रूल्स यूज़ किए हैं कहीं ना कहीं। तो ये जो रूल्स हैं, यहाँ पे जो रूल्स बताए इंटरप्रिटेशन के, ये हम एक्चुअल में यूज़ करेंगे कंपनीज एक्ट में। तो हमको यहाँ पे मेन चीज़ है पढ़ना, सीखना, कानून को पढ़ना कैसे, इंटरप्रेट कैसे करना। फाउंडेशन लेवल पे वो एम से हमने नहीं पढ़े थे। फाउंडेशन लेवल में हमारा मकसद कानून सीखना नहीं था, हम सिर्फ वहाँ पे चीज़ें देख रहे थे कि लॉ क्या होता है, कैसे क्या ये आ, काम करता है, क्यों बनाया गया है, ये सब चीज़ें। यहाँ पे भी वो तो देखेंगे ही, इसके अलावा हमको कानून का इंटरप्रिटेशन सीखना सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ है।
क्योंकि अब आपको ये लेवल तक ला लेना चाहिए, खुद के लेवल को इतना रेस कर लेना चाहिए कि आगे चल के आपको लॉ अगर कोई भी आए तो खुद पढ़ सकें, आपका वो लेवल आना ज़रूरी है। सो Intermediate में आपको मेन चीज़ है कि पढ़ना कैसे, वो चीज़ पे हमको फोकस करना है। क्योंकि सोच के देखो, आज कंपनीज एक्ट बदल चुका है, कल चल के कोई दूसरा एक्ट बदलेगा, तो आप क्या फिर से क्लास लगाओगे क्या? कल चल के समझो कंपनीज एक्ट चेंज हो गया, दूसरा आ गया, होता है चेंज, जैसे 1956 का था वो ख़त्म हुआ, 2013 का आ गया। कल चल के इनकम टैक्स एक्ट बदलने वाला है, उसकी जगह डायरेक्ट टैक्स कोड आएगा, तो आप क्या फिर से क्लास लगाओगे क्या? अरे यार अपन सीए बन गए, अरे यार अब तो कानून बदल गया, चलो फिर से क्लास करते हैं। तो नहीं, आपको फिर से क्लास नहीं करना है, आपको कानून पढ़ना सीख लेना है। आपने सीख लिया, that means अब कोई भी कानून ला के दो, आप वो कानून को समझ सकते हैं, आसानी से क्लियर कर सकते हैं। सो, बोलने का मतलब है कि हमको यहाँ पे कानून को पढ़ना, उसका इंटरप्रिटेशन सीखना है, कैसे क्या हम मीनिंग दे रहे हैं उन वर्ड्स को। तो पूरे वर्ड्स को हम तोड़ेंगे, उसके डीप में जाएंगे और उसको समझेंगे, पूरा नॉलेज बेसिस पे हम पढ़ाई करेंगे। हमको यहाँ अगेन इंफॉर्मेशन गैदर नहीं करना है, ऐसा होता वैसा होता, वो नहीं, उसके पीछे का बैकग्राउंड, इवन एक छोटा सा कॉन्सेप्ट भी मैं बताऊंगा तो उसके पीछे आपको बैकग्राउंड बताया जाएगा। जैसा कि आपको ऑलरेडी पता है, मैं पूरा नॉलेज बेसिस पे आपको पढ़ाता हूँ। फाउंडेशन ही याद कर लो, अगर आपने मेरे से पढ़ा है तो आपको याद होगा कि फाउंडेशन लेवल में मैंने बहुत कम जगह बोला हूँ कि ये याद रखो, बाकी 99% केसेस में मैंने आपको चीज़ें समझाने पे फोकस किया था, और वो इम्पॉर्टेंट होता है। आप अगर चीज़ों को समझ जाते हैं ना तो फिर आपको कोई दिक्कत नहीं जाती। हाँ, ऑफकोर्स साथ में राइटिंग प्रैक्टिस ये आपको करना पड़ेगा। यहाँ पे आपको एक खास बात है जो बेनिफिट मिलता है, फाउंडेशन लेवल पे कोई अलग से क्वेश्चन बैंक नहीं मिलती, यहाँ पे मैं आपको साथ में क्वेश्चन बैंक भी देता हूँ। तो आपको जो भी पढ़ाता हूँ उसके लिए कौन कौन सी बुक मिलेगी आपको, तो आपको मिलेगी टोटल 5 बुक्स, 5 बुक्स मिलने वाली है आपको लॉ की। आपको लग रहा है सर 5 बुक्स, हाँ 5 बुक्स मिलेगी आपको। सो जैसे फाउंडेशन में आपने सिर्फ एक बुक पढ़ा था, ज़्यादा से ज़्यादा किसी ने अगर स्कैनर या क्वेश्चन आंसर्स के लिए कोई खरीदा होगा तो वो पढ़ा होगा। यहाँ पे आपको टोटल 5 बुक्स मिलेगी। कौन कौन सी? एक रहेगी Corporate लॉ की, ठीक है, ये थोड़ा रुक के मिलेगी, अभी नहीं मिलेगी Corporate लॉ, जिसमें कंपनी लॉ के बारे में पूरा बताया है। दूसरा मिलेगा आपको अदर लॉज, इसकी बुक मिलेगी। ये कॉम्प्रिहेंसिव टेक्स्ट बुक है, मींस इसमें पूरी चीज़ें कवर्ड है, पूरा कॉन्सेप्ट कवर्ड रहेगा। इसके अलावा आपको ये दोनों की क्वेश्चन बैंक मिलेगी।
क्वेश्चन बैंक में बहुत सारे क्वेश्चंस है, पास्ट एग्जाम के क्वेश्चंस है, कुछ ऐसे भी हैं जो कभी पूछे नहीं गए बट फिर भी अपनी बुक में हैं और वो बाद में आते हैं। ऐसा कई बार होता है अपनी बुक में, खास तौर पे ऐसा होता है कि आप कोई भी मेरी बुक उठाओगे ना, अगर फाउंडेशन की हो, इंटर की हो, कोई भी हो, फाइनल की हो, आप कई बार ऐसा देखोगे कि ये क्वेश्चन अपनी बुक में पहले है, बाद में एग्जाम में आया है। सो ऐसा बहुत बार देखने को मिलता है। सो ऐसे भी क्वेश्चंस आपको देखने को मिलेंगे जो कि क्वेश्चन बैंक में है बट एग्जाम में अभी तक नहीं आए, बट इट इज़ पॉसिबल कि वो शायद आ जाए। सो क्वेश्चन बैंक मिलेगी आपको। क्वेश्चन बैंक अगेन दो टाइप से उसको भी बाइफर्केट किया है। Corporate लॉ की अदर है, अलग है और अदर लॉ की अलग है, दोनों की अलग अलग क्वेश्चन बैंक आपको मिलेगी। ठीक है, सो टोटल ये चार हो गई। और एक मिलते हैं शॉर्ट नोट्स, जो कि पूरी तरह से कलर्ड शॉर्ट नोट्स हैं, इसमें पूरी चीज़ें कवर्ड हैं, कॉम्प्रिहेंसिव होते हैं ये भी। Comprehensive means covering everything. तो मेरे जितने भी बुक्स या नोट्स होते हैं उसमें सब चीज़ होती है, आपको इसके अलावा कोई और चीज़ पर रेफर नहीं करना पड़ता। आप अपने इंटरेस्ट के लिए अगर करना चाहें तो कर सकते हैं, बट दीज आर सफिशिएंट. आपको इसके अलावा कुछ नहीं भी पढ़ो तो बहुत अच्छे मार्क्स मिल जाएंगे। ठीक है, सो इतनी बुक्स सफिशिएंट है। और कौन पढ़ेगा, आप सोच के देखो, पांच बुक्स दे रहा हूँ मैं आपको, पांच बुक्स के बाद आप बोलोगे सर और पढ़ने की इच्छा हो रही है, होगा कैसा? तो नहीं, चांसेस कम है। हाँ, कुछ लोग हो सकते हैं, कोई बोलेगा नहीं नहीं सर मुझे तो पढ़ना ही है, तो फिर वो पढ़ सकता है, कोई दिक्कत नहीं। इंस्टीट्यूट की वेबसाइट पे बहुत सारा मटेरियल अवेलेबल है, वहाँ से भी आप निकाल सकते हैं। अब ये जो चीज़ें हम पढ़ेंगे, अभी आपको कौन कौन सी बुक मिलेगी, जैसा कि मैंने बताया अभी हम अदर लॉज से चालू कर रहे हैं और कंपनी लॉ जो है ना उसमें अमेंडमेंट्स होते रहते हैं, तो इसीलिए उसको अभी हम पब्लिश भी नहीं कर रहे, उसको थोड़ा रोक के हम निकालेंगे। और इवन क्वेश्चन बैंक में भी सेम चीज़ होगी, क्योंकि अगर चेंजेस होंगे तो इसके क्वेश्चन बैंक भी चेंज करना पड़ेगा। सो इसीलिए अभी आपको अदर लॉज और अदर लॉज का क्वेश्चन बैंक, ये दो बुक्स मिलेंगी। ठीक है, शॉर्ट नोट्स में बहुत ज़्यादा चेंजेस की ज़रूरत नहीं है वैसे तो, शॉर्ट नोट्स भी मैं सोच रहा हूँ कि जल्दी ही दे दूँ, क्योंकि शॉर्ट नोट्स में अगर कुछ चेंजेस हैं भी इसमें तो वो अपन हाथ से इनकॉर्पोरेट कर सकते हैं, तो उसमें कोई दिक्कत नहीं है। शॉर्ट नोट्स पूरी कलर्ड होगी, तो आजकल कलर का ज़माना है, तो ज़िंदगी में रंग नहीं तो कुछ नहीं, तो यहाँ पे भी रंग डाले गए हैं थोड़े से, तो ताकि आपका इंटरेस्ट बना रहे। फ़ोटोज़ वोटोज़ तो है ही थोड़ी बहुत, <laughs> आजकल ये सब भी ज़रूरी हो गया है। इसके अलावा आपने फाउंडेशन लेवल पे डायग्राम्स बनाए होंगे बहुत सारे। यहाँ पे भी मैं आपको एक तो नॉलेज बेसिस पे पढ़ाता हूँ, दूसरा डायग्राम्स बहुत सारे होंगे, बहुत सारे डायग्राम्स एंड एग्जाम्पल्स।
तो एग्जाम्पल्स, ये तीन चीज़ें यूएसपी है हमारी, यूनिक सेलिंग पॉइंट। तो ये तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट होती हैं। नॉलेज तो है ही, नॉलेज और इन्फॉर्मेशन का डिफरेंस भी आपको पता ही है। इन्फॉर्मेशन यानी सिर्फ चीज़ें कैसी होती है वो बता दिया, पर नॉलेज यानी उसका डीप एनालिसिस। जैसे पंखा घूमता है, हवा आती है, ये हो गया इन्फॉर्मेशन। कैसे घूमता है, उसके पीछे का मैकेनिज्म क्या है, क्या टेक्नोलॉजी है, ये हो गया नॉलेज। नॉलेज काम का है। जैसे पुराने ज़माने का पुष्पक विमान उड़ता है, ये हो गई इन्फॉर्मेशन। कैसे उड़ता है, ये हो गया नॉलेज। और आज के दौर में तो नॉलेज ही काम का है, क्योंकि आज इन्फॉर्मेशन आपको जो भी चाहिए तो आपको मोबाइल में ही अवेलेबल है। आप अब तो टच भी नहीं करना पड़ता। पहले हम बोलते थे टच पे क्लिक पे अवेलेबल है, अब टच और क्लिक भी नहीं करना पड़ता। आप बोलेंगे ओके गूगल और उधर गूगल बताना चालू कर देता है, या सीरी है, अमेजॉन है, एलेक्सा। सो इनसे पूछें तो ये खुद ही इन्फॉर्मेशन दे देते हैं। सो आप जो चाहोगे बस बोलने से मिलेगा। तो वो सिर्फ इन्फॉर्मेशन आ रही है, लेकिन बट आपके लिए इन्फॉर्मेशन काम की नहीं है। आपको अगर ग्रोथ चाहिए लाइफ में तो आपको नॉलेज गेन करना पड़ेगा कि उसके पीछे का मैकेनिज्म क्या है, टेक्नोलॉजी क्या है, तो वो चीज़ें समझना ज़रूरी है। तो यहाँ भी हम कानून के पीछे का रीज़न समझते हैं। कोई भी अमेंडमेंट होता है तो उसका भी रीज़न होता है कि ये चेंजेस क्यों किए गए। सो वो रीजंस को समझने के ऊपर हम फोकस करेंगे, सो वो देखेंगे। इसके अलावा डायग्राम्स, अब क्या हुआ था ना, फाउंडेशन लेवल पे तो मेरी जो बुक है वो इंटरनेशनल लेवल पे पब्लिश होती है, इसीलिए उसमें मैं डायग्राम्स के लिए जगह नहीं छोड़ सकता हूँ। पर यहाँ की जो बुक है ना, उसमें आप देखेंगे कि जगह छूटी हुई है, बहुत जगह बीच बीच में गैप दिखेगा आपको। सो वो जो गैप है ना, वहाँ पे आपको डायग्राम्स बनाना है। सो ये क्योंकि खुद हम कई बार नहीं बनाते हैं तो इसलिए मैंने जानबूझ के खाली जगह छोड़ दिया। अब खाली जगह होगी तो जब तक आप उसको फिल नहीं करोगे तो आपको इनकम्प्लीट सा लगता रहेगा, तो आपको लगेगा यार कुछ तो भी रह गया, और इसीलिए आपको वहाँ पे अब जो, जो भी डायग्राम मैं बनाऊँगा वो बनाना ही पड़ेगा। बट इसके अलावा फिर भी आप एक नोटबुक मेंटेन करेंगे। अब यहाँ पे थोड़ा डिफिकल्ट जाता है टाइम मैनेज करना। फाउंडेशन लेवल पे तो भी टाइम मिल जाता है, लेकिन इंटरमीडिएट लेवल पे बहुत मुश्किल जाता है, क्योंकि आपकी जो क्लासेस हैं वो क्लासेस ही सुबह से चलेगी शाम को चार बजे तक या पाँच बजे तक एज the case में भी। सो आपकी उतनी लंबी क्लासेस ही चलती है। उसके बाद फिर खुद से पढ़ाई करना बहुत डिफ़िकल्ट जाता है, क्योंकि आपको चार Subject कवर करना है, तो उसके बाद चारों Subject एक दिन में कवर नहीं हो पाते कई बार। तो उसके लिए या तो आप एक काम कर सकते हैं, जैसे लॉ का Subject है उसको सिर्फ पंद्रह मिनट दे दें, लिखने का सिर्फ संडे को काम करें।
बाकी पंद्रह मिनट रोज़ जितना क्लास में हो रहा है उतना रिवाइज करो, तो दैट विल बी इम्पॉर्टेंट। जितना भी क्लास में अपन कर रहे हैं उतना रिवाइज करो। वैसे अपनी क्लासेस में भी क्यूमुलेटिव रिवीजन होता है, मैं जो भी पढ़ाता हूँ उसको फिर से रिवाइज कराता हूँ, अगली क्लास में फिर पुरानी क्लास का रिवीजन होता है। सो ये हमेशा होता है, जिन लोगों ने पढ़ा है मुझसे उनको पता है। सो क्यूमुलेटिव रिवीजन तो होगा, उसका बेनिफिट मिलेगा ही। इसके अलावा घर पे भी आप पंद्रह मिनट बीस मिनट में रिवाइज कर लो, ये एक तरीका कर सकते हैं, या फिर आप ऑल्टरनेट डेज दे सकते हो। जैसे टैक्सेशन और लॉ है, ये दोनों को आप ऑल्टरनेट डेज दे सकते हो। कॉस्टिंग और अकाउंट्स रोज करो, टैक्स को एक दिन करो, दूसरे दिन लॉ करो, फिर टैक्स करो, फिर लॉ करो। तो इस प्रकार से आप कर सकते हो, ठीक है। बाकी नहीं तो पंद्रह से बीस मिनट सफिशिएंट है, जितना हमने क्लास में पढ़ा उतना रिवाइज करने के लिए। तो उतनी देर अगर आप रोज़ दे पाते हैं तो दैट विल बी बेटर, ज़्यादा अच्छा हो जाएगा। लगे तो रात को कर लो, या सुबह, अगर सुबह सुबह उठ के अगर आपको होता है तो सुबह उठ के बस पंद्रह मिनट में रिवाइज कर लिए, आपका एकदम परफेक्ट हो जाएगा ये। सो यहाँ पास होने की तो दिक्कत है ही नहीं। मैं अपने Subject की हमेशा गारंटी देता हूँ, अगर आप क्लास रेगुलरली करते हैं और घर पे सिर्फ ये पंद्रह मिनट पढ़ लेंगे ना, सो पास होना मेरे Subject में बिल्कुल भी डिफ़िकल्ट नहीं है। हाँ, लेकिन शर्त यह है कि आपको मेरे हिसाब से करना पड़ेगा। संडेज को जो भी मैं लिखने बोल रहा हूँ वो लिखना भी पड़ेगा, ठीक है। सो मेरे हिसाब से अगर आप उस प्रकार से करेंगे तो, लेकिन जैसे लोग बोलते हैं ना बहुत डिफ़िकल्ट होता है सीए एग्ज़ाम, कोई डिफ़िकल्ट नहीं है। डिफ़िकल्टी सिर्फ यह है कि कोर्स बहुत वास्ट है और यहाँ पे और ज़्यादा वास्ट है। आप लोगों को फाउंडेशन का कोर्स बहुत ज़्यादा लगा होगा, आपको लगा होगा सर कितना सारा पढ़ना था, एक दिन में इतना सारा पढ़ना था। सो, वैसे ही यहाँ पे आपको उससे चार गुना या पाँच गुना ज़्यादा पढ़ना है, फाइव टाइम्स ज़्यादा पढ़ना है। तो यहाँ पे कोर्स सीधा सीधा फाइव एक्स हो जाता है। अगर वहाँ पे आपने एक्स पढ़ा था तो यहाँ पे फाइव एक्स पढ़ना पड़ेगा। सो अल्टीमेटली बोलने का मतलब है कोर्स बहुत ज़्यादा है और उस हिसाब से अगर आप रेगुलर पढ़ोगे ना तभी इसका एक इफेक्टिवनेस देखने को मिलेगा। तो ईजीली पास हो सकते हैं, लेकिन रेगुलर पढ़ना, कंसिस्टेंसी बनाए रखना ज़रूरी होता है। कोई भी चीज़ में वैसे कंसिस्टेंसी रिक्वायर्ड होती है, बट यहाँ पे जब हम बात कर रहे हैं पढ़ाई की तो उसमें भी कंसिस्टेंसी होना। और ये छः महीने के लिए आपको थोड़ा कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ सकता है बहुत सारी चीज़ों को, क्योंकि आपके पास इतनी पढ़ाई रहेगी, इतनी पढ़ाई रहेगी कि बाकी चीज़ों के लिए शायद टाइम ना मिले या बहुत कम मिले। तो इसीलिए आपको ध्यान रखना है कि आप जो भी पढ़ रहे हैं, जो भी क्लास में हो रहा है, वो घर जाके एक बार रिवाइज़ करें। और उसके लिए डायग्राम्स बहुत इंपॉर्टेंट होंगे। डायग्राम्स के थ्रू वो बहुत ही क्विकली रिवाइज हो जाएगी जो भी चीज़ें हम देखेंगे। और एग्जाम्पल्स, एग्जाम्पल्स भी बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं जो कि एक सिंपल सा एग्जाम्पल मैं दूंगा उससे वो पूरा टॉपिक क्लियर हो जाएगा, तो वो टॉपिक में फिर आपको कभी कोई दिक्कत ही नहीं आएगी। तो सिर्फ ये तीन चार चीज़ें ध्यान रखना है। नॉलेज आप मेरे पे छोड़ दो, डायग्राम्स मेरे पे छोड़ दो, एग्जाम्पल्स मेरे पे छोड़ दो, आपकी तरफ से सिर्फ एक होना रिविजन, सो कंसिस्टेंसी, और कुछ नहीं चाहिए। आप इतना कर लो, आपको कभी भी तकलीफ नहीं जाएगी। तो लॉ में आपको आराम से 50 तो मिल ही जाएंगे, ठीक है। सो सिर्फ 40 तक के नहीं सोच रहे हम, हम और आगे का सोच रहे हैं, तो 50 आराम से मिल जाएंगे, ठीक है। सो ये सब चीज़ें हम देखने वाले हैं। अब थोड़ा कोर्स के ऊपर बता देता हूँ। कंपनीज एक्ट जो है, Corporate लॉ, ये आपका 60 मार्क्स के लिए है, 60 मार्क्स इसमें रहेंगे। वो भी कैसे बाइफर्केट किए हैं अभी थोड़ी देर में हम देखेंगे। और जो अदर लॉज हैं इसमें 40 मार्क्स हैं, तो 40 मार्क्स का जो वेटेज है वो अदर लॉज के ऊपर है। तो अल्टीमेटली अगर आप देखो तो थोड़ा कंपनी लॉ में ज़्यादा वेटेज है एंड यहाँ पे पढ़ना भी ज़्यादा है, वहीं अदर लॉज में वेटेज कम है और ये थोड़ी आसान चीज़ें हैं। सो मैं आपको जो बोलूँगा कि अदर लॉज में बिल्कुल भी मार्क्स गंवाना नहीं है। अदर लॉज अगर 40 मार्क्स का है तो एटलीस्ट 35 तो भी आप वहीं स्कोर कर लो, तो 35 वहाँ स्कोर कर लिए और आपने अगर कंपनीज एक्ट में 35 स्कोर कर लिए तो 70 अपने आप हो जाता है। And it is possible very easily, बहुत आसानी से हो सकेगा। सो, बहुत आसानी से आप जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट वाला पोर्शन है उसमें आराम से आप 35 तक स्कोर कर सकते हैं। सो, 70 तक तो ऐसे आसानी से आ सकते हैं, सिर्फ शर्त यह है कि आपको एक कंसिस्टेंसी बनाए रखना पड़ेगा, ठीक है। सो, जो लोग बोलते हैं कि डिफ़िकल्ट होता है, एक्चुअली लोग पूरा समझते नहीं, पूरा करते नहीं है काम जो बताया गया। जैसे मैं लिखने बोलूँगा तो आपका काम रहेगा लिखना है, ठीक है। और ये शुरुआत में बड़ा आसान होता है, शुरुआत में तो आपको बोलना भी नहीं पड़ेगा, आप खुद करोगे, बट बाद में डिफ़िकल्ट होते जाता है। जैसे जैसे आगे टाइम बढ़ता है तो आपको लगता है यार यही ज़िंदगी है, सुबह से क्लास शाम तक क्लास। सो अभी फ़िलहाल शुरुआत में कोई तकलीफ़ नहीं जाती, पर धीरे धीरे आगे जैसे बढ़ते हैं तो हमको मोटिवेशन लेवल कम होने लगता है, बट वो नहीं होने देना है, उसके लिए हम लोग भी यहाँ पे वैसे तो हैं। और दूसरी चीज़ जो मैंने बोला कि मैं यहाँ पे आपको पूरा कानून पढ़ना कैसे ये समझा दूंगा, तो अगले साल इसीलिए मैं फाइनल लेवल पे लॉ नहीं पढ़ा था, क्योंकि मैं इंटर लेवल पे पूरा लॉ समझा देता हूँ कि कैसे पढ़ना है। सो, ये जो लॉ है ये फाइनल लेवल पे आपको सेल्फ करना जमना चाहिए, इतना अच्छा होना चाहिए आपका। और वो भी आप मेरे पे छोड़ सकते हैं कि मैं आपको जिस प्रकार से पढ़ाऊंगा आपको यहाँ इतना अच्छे से समझ जाएगा कि फाइनल लेवल पे कभी तकलीफ ही नहीं जाएगी और आपको कोई क्लास नहीं लगाना पड़ेगा लॉ की, क्योंकि यहाँ पे हम पढ़ना सीख लेंगे।
तो यहाँ पे मैं आपको ऐसा नहीं है कि मैं आपको कोई खाना बना के खिला रहा हूँ। तो कई बार आजकल बच्चों का एक ये हो गया है कि भाई हमको खाना रेडीमेड होना, अब रेडीमेड का ज़माना है तो बस खाना ले लिए और खा लिए। बट क्या होता है ना, ऐसा अगर है कि मैं आपको रोज़ खाना खिला रहा हूँ और एक दिन मैं नहीं आऊँगा तो आप भूखे रह जाओगे। तो हमको यहाँ खाना खाना नहीं सीखना है, हमको यहाँ पे खाना बनाना सीखना है। तो हम कुकिंग क्लासेस करने वाले, अरे नहीं कुकिंग क्लासेस नहीं है, पर बोलने का मतलब है कि आपको यहाँ पे चीज़ों को समझना है कि खाना बनाते कैसे हैं। अगर ये पता है आपको तो फिर आप कभी भूखे नहीं रहोगे, आप सेल्फ डिपेंडेंट हो जाओगे, इनफैक्ट इंडिपेंडेंट हो जाओगे बोलना चाहिए। तो आपको फिर किसी के ऊपर डिपेंड होने की ज़रूरत नहीं है। तो हमको यहाँ पे वही काम करना है कि हमको आत्मनिर्भर बनना है, हमको इंडिपेंडेंट बनना है, और जो भी चीज़ हम यहाँ पे पढ़ेंगे वो इस प्रकार से ही पढ़ेंगे कि आपको वो चीज़ तो समझें और साथ में उसके थ्रू आप दूसरी चीज़ों को इंटरप्रेट कर सकें। आप देखेंगे कि इवन लॉ पढ़ने के बाद आपको बाकी के भी सब्जेक्ट्स में बहुत फ़ायदा होगा, जैसे कि आपको टैक्स हो गया उसमें भी फ़ायदा होगा, ऑडिट है उसमें फ़ायदा होगा, अकाउंट्स है बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा, क्योंकि यहाँ पे जो लॉ हम पढ़ते हैं ना, ये एक्चुअली पूरे कॉन्सेप्ट को हम यहाँ पे समझते हैं और इसका एप्लीकेशन आप अकाउंट्स में पढ़ते हो। जैसे कि आपने पिछले साल कॉन्ट्रैक्ट ऑफ एजेंसी की अकाउंटिंग पढ़ चुके हैं, यहाँ पे हम उसका कॉन्सेप्ट पढ़ेंगे। सो, जो आपने पढ़ा था कंसाइनमेंट अकाउंट्स, वो एक्चुअली एजेंसी पे डिपेंडेंट है। वैसे ही आपने नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट की अकाउंटिंग पढ़ चुके हैं, उसका हम यहाँ पे कॉन्सेप्ट समझेंगे। वैसे ही कंपनीज एक्ट में जो हम यहाँ कॉन्सेप्ट समझेंगे वो अकाउंटिंग आप यहीं पे पढ़ोगे। जो अकाउंट्स टू है उसमें आपको बहुत हेल्प मिलेगी। आपको आपके अकाउंट्स वाले सर बताएंगे कि ये चीज़ आपने लॉ में पढ़ी होगी और ये लॉ में आप पढ़ेंगे तो उसको कनेक्ट कर पाएंगे। तो हमारा काम यहाँ पे वही है कि सिर्फ एक Subject नहीं, इस Subject के साथ आप चार सब्जेक्ट्स और तैयार करेंगे। जैसे कि कंपनीज एक्ट में जो आगे के सेक्शंस है 148 तक के, सो इनफैक्ट 128 से 148 बोल सकते हैं आप। तो ये जो सेक्शंस है ना, बिल्कुल वैसे के वैसे कॉपी पेस्ट ये दिए हुए हैं ऑडिट में। जो हम यहाँ पढ़ते हैं ना, वही आप ऑडिट में पढ़ते हो कंपनी ऑडिट नाम से। तो बिल्कुल हंड्रेड परसेंट सेम चीज़ रहेगी, वो वैसी की वैसी चीज़ रहेगी। सो, फ़ायदा ये होगा कि आप एक जगह पढ़ेंगे और उसको अप्लाई कर सकते हैं इन टू और मोर थिंग्स, दो और दो से ज़्यादा भी सब्जेक्ट्स में आप उसको यूज़ कर पाएंगे। जैसे कि आप यहाँ पे देखेंगे अकाउंटिंग कैसी होती है, तो अकाउंट्स में आप अकाउंटिंग करेंगे बट उसके रूल्स यहाँ से निकल के आएंगे कंपनीज एक्ट से। कंपनीज एक्ट में बताया कि आपको ये रिजर्व बनाना पड़ेगा, D R R debenture redemption reserve, capital redemption reserve, ये चीज़ वहाँ पे बनाते हैं, वहाँ पे आपको फिर समझ में नहीं आएगा यार ये क्यों बनाया, एक्चुअल में उसका रीज़न यहाँ दिया है, उसका लॉजिक यहाँ दिया है। सो चीज़ों को हम समझेंगे और विथ लॉजिक समझेंगे, ऐसा नहीं मैं सिर्फ आपको बता दूंगा, क्योंकि इन्फॉर्मेशन आज कोई काम की नहीं है। इन्फॉर्मेशन तो हर किसी को मिल जाती है, आपको नॉलेज गेन करना है। नॉलेज गेन करोगे, उसका बैकग्राउंड जानोगे, तो फिर आप बराबर चीज़ों को यूज़ कर पाओगे। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट भी अब जो भी चीज़ें पूछता है, जो भी क्वेश्चंस आते हैं, ये पूरे के पूरे क्वेश्चंस जो हैं अब आजकल on the basis of case studies आ रहे हैं। फाउंडेशन में भी आपने नोट किया होगा ये कि केस स्टडीज़ पूछी जा रही हैं। कितने भी क्वेश्चंस पढ़ लो, लेकिन केस स्टडीज़ तभी आप सॉल्व कर पाते हो जब आपका कॉन्सेप्ट क्लियर है। अगर कॉन्सेप्ट क्लियर नहीं है तो केस स्टडीज़ सॉल्व करना पॉसिबल ही नहीं है। और आजकल केस स्टडीज़ ही पूछी जा रही हैं। यहाँ पे भी आपका जो हंड्रेड मार्क का पेपर है, इसमें आपको थर्टी मार्क्स के जो है एमसीक्यू आएंगे, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस। और एमसीक्यूज आप तब तक सॉल्व नहीं कर पाओगे जब तक कि आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है। तो इसीलिए कॉन्सेप्ट्स पे हमको ध्यान देना है। अब ये जो एमसीक्यू आएंगे, इसका ये मतलब नहीं एकदम सिंपल एमसीक्यू आएंगे। एमसीक्यू कैसे आते हैं ना, पूरा एक पैसेज बना के दे दिया जाता है, एक पूरी कहानी दे दी जाएगी आपको, वो कहानी पढ़ो और फिर नीचे चार क्वेश्चन रहेंगे, उस केस के ऊपर चार क्वेश्चन रहेंगे। तो इस प्रकार के एमसीक्यू पूछे जाएंगे। तो थर्टी मार्क्स आपके ऑब्जेक्टिव हैं, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस है, और बाकी का जो सेवेंटी मार्क्स हैं वो सेवेंटी मार्क्स आपको पूरा डिस्क्रिप्टिव रहेगा। एंड अगेन वहाँ भी केस स्टडीज आएगी। तो वहाँ पे भी आजकल ऐसा नहीं पूछा जाता कि आप सीधा सीधा जो क्वेश्चन है वो लिख लिए, पढ़ लिए और आंसर लिख दिए, वैसा नहीं होता। अब आपको माइंड अप्लाई करना है। इनफैक्ट इंस्टीट्यूट जो चाहता है कि आप अपना एप्लीकेशन ऑफ माइंड पे फोकस करें, वो मेमोराइजिंग पे ज़्यादा फोकस नहीं करवाना चाहता। तो आपको यहाँ रटने के ऊपर फोकस नहीं करना है, चीज़ों को समझना है और उसको अप्लाई करना सीखना है। एंड राइटिंग प्रैक्टिस आपको ज़रूर करना पड़ेगा, ठीक है। और वो संडे संडे को करे तो भी चलता है। तो इट इज़ नॉट रिक्वायर्ड कि रोज़ रोज़ आप राइटिंग कर रहे हैं, क्योंकि अब वो उतना टाइम मिलेगा भी नहीं। तो संडे को आप एक दिन बैठें और पिछले चैप्टर के पूरे क्वेश्चंस वगैरह देख लिए, उसमें से कुछ लिख के देख लिए, तो उतना सफिशिएंट रहेगा, इनफ रहेगा, ठीक है। अब थोड़ा सा हम आ जाते हैं करिकुलम के बारे में। आपको बुक्स कौन सी मिलने वाली ऑलरेडी बताया हूँ मैंने कि ये Corporate एंड अदर लॉज की फोर्टीन्थ एडिशन है, ये आपको मिलने वाली है। तो इसमें भी आपको फ़िलहाल अदर लॉज की बुक दी जाएगी, जिसमें हमको क्या क्या पढ़ना है, हमको contract of indemnity and guarantee पढ़ना है, बेलमेंट एंड प्लेज, एजेंसी, ये कॉन्ट्रैक्ट एक्ट का हिस्सा हो गया। देन नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट, इतना पढ़ेंगे, फिर हम जाएंगे कंपनीज एक्ट पे, उसके बाद फिर वापस आएंगे जनरल क्लॉजेस और इंटरप्रिटेशन ऑफ स्टैट्यूट। ये कंपेरेटिवली दोनों छोटे एक्ट हैं, बहुत ही छोटे हैं। देखो ये बीस पेज का है सिर्फ, ट्वेंटी पेजेस, और ये ट्वेंटी फाइव पेजेस, ट्वेंटी फोर, ट्वेंटी फाइव। सो बहुत ही छोटे एक्ट हैं ये। अब यहाँ पे यहाँ पे जैसा कि मैंने आपको बताया कि ये जो चीज़ें हैं ये छोटी तो ज़रूर हैं, बट इसमें भी आपको कॉन्सेप्ट्स याद रखना पड़ेगा। कॉन्सेप्ट्स अगर आप अच्छे से करोगे तभी आप ये सॉल्व कर पाओगे चीज़ें। हाँ, अब जो मैंने आपको बताया कि आपकी बुक में जो भी चैप्टर्स हम पढ़ेंगे उसमें आपको बीच में ऐसी खाली जगह दिखेगी, ये खाली जगह पे आपको डायग्राम्स बनाना है। सो डायग्राम्स के लिए हर जगह आपको ऐसा स्पेस दिखेगा, सो वो स्पेस में आपको डायग्राम्स बनाना है। इसके अलावा एक आप नोटबुक भी रखेंगे, क्योंकि यहाँ पे स्पेस अगर सफिशिएंट नहीं है तो आपको नोटबुक भी यूज़ करना पड़ेगा, ठीक है। सो नोटबुक भी आप लेके आएंगे, उसमें आप डायग्राम्स वगैरह बनाते जाएंगे, साथ ही साथ उसी में आप लिखने की प्रैक्टिस भी कर सकते हैं। तो एक तरफ समझो सामने अगर आप डायग्राम्स बना रहे हैं तो बैक साइड से उसमें लिखने की प्रैक्टिस चालू कर सकते हैं आप, ठीक है। सो ये करना पड़ेगा। आपको लग रहा होगा कि सर नहीं किए तो नहीं चलता क्या, तो नहीं चलता। तो डायग्राम या तो यहाँ बना लो, नहीं तो फिर दूसरी एक चीज़ होगी कि आपको घर पे वो बनाना पड़ेगा। जो पंद्रह मिनट है फिर उसमें आपको बीस पच्चीस मिनट करना पड़ेगा, लेकिन वो भी अच्छा ही है, क्योंकि आप अगर यहाँ पे समझो स्क्रीनशॉट ले लेते हैं, मैं जो पढ़ा रहा हूँ डायग्राम बनाया आपने स्क्रीनशॉट ले लिया, घर पे आप जब वो डायग्राम बना रहे हैं तो it is nothing but a revision. तो एक हिसाब से वो रिवाइज ही हो रहा है। तो आप यहाँ स्क्रीनशॉट भी ले लिए और बाद में बना लिए तो वो भी चलेगा, बट बनाना ज़रूर। ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपके पास इतने स्क्रीनशॉट जमा हो गए कि आपको जब ज़रूरत है तब वो डायग्राम ही नहीं मिल रहा। तो ऐसा होता है कई बार कि आप सबका स्क्रीनशॉट लेते ना, उसने हाई भेजी उसका तक के स्क्रीनशॉट है आपके पास <laughs> तो वो भी लेके रखा है आपने कि अरे उसने हाई भेजी थी मुझे, तो ये भी है। सो ये सब जो स्क्रीनशॉट्स है ये सब मत लिया करो, तो जो काम के हैं ना वो लेके रखो, सो आपके काम आएंगे, ठीक है। तो ऐसा है, आप सोच रहे होंगे सर आपको कैसे पता लग जाता है <laughs> सब पता लग जाता है, मुझे सब पता है, मैं सर्वव्यापी हूँ, मुझे सब पता है, ठीक है। ये जो शॉर्ट नोट्स मैंने आपको बताया, ये शॉर्ट नोट्स भी आपको मिलेंगे। इसका इंडेक्स अभी मैंने सिर्फ लेके आया हूँ आपके लिए। इसमें कुछ चीज़ें बताई गई है कि क्या-क्या चीज़ों पे कितने मार्क्स आएंगे। अगेन ये जो है ये इंस्टीट्यूट का डेटा है, इंस्टीट्यूट के तरफ से ये लेके आया हूँ मैंने, यानी इंस्टीट्यूट की वेबसाइट से। Paper two corporate and other laws, hundred marks का आपका पेपर रहने वाला है। और इसमें आपको क्या-क्या पढ़ना है, तो जैसे मैंने बताया companies act section one to one forty eight, ये पार्ट ए में कवर होता है। टोटल इसका वेटेज कितना है, तो टोटल इसका वेटेज होता है सिक्सटी मार्क्स। ये लिखा नहीं है, इन्होंने लिखना चाहिए, ये पार्ट वन है।
ठीक है, यहाँ बराबर लिखा है पार्ट टू अदर लॉस चालीस मार्क, यहाँ बराबर लिखा, यहाँ नहीं लिखा। ये इंस्टीट्यूट की वेबसाइट का ही डेटा है। सो सिक्सटी मार्क्स पार्ट वन पे आएंगे आपको। इसमें भी ऑलरेडी आपने ये पहला चैप्टर ऑलरेडी पढ़ चुका है, जिसमें कंपनी क्या होती है, फॉर्मेशन क्या होता है, ये सब देखा है आपने। सेकेंड चैप्टर भी इनकॉर्पोरेशन वगैरह इससे रिलेटेड है, वो देखा है। थोड़े से चेंजेस हैं, चेंजेस भी आपको देखना है। इसके अलावा थोड़ा आगे भी जाके देखना है। जैसे आपने ये पढ़ा है मेमोरेंडम क्या होता है, आर्टिकल्स क्या होते हैं, ये सब चीज़ें आपने पढ़ी है। बट अब उसमें अमेंडमेंट्स कैसे करते हैं, चेंज कैसे करना, ये चीज़ें हम यहाँ पे समझेंगे, उस पर ज़्यादा फोकस होगा। वैसे ही प्रॉस्पेक्टस क्या होता है, सिक्योरिटीज़ कैसे अलॉट होती हैं, शेयर्स और डिबेंचर्स क्या होते हैं, इनके ऊपर हम डीप में चर्चा करेंगे, कैसे इशू होते हैं, कौन-कौन से टाइप के शेयर्स होते हैं, तो बहुत प्रकार के शेयर्स हो सकते हैं, सो वो अपन समझेंगे, इक्विटी, प्रेफरेंस, फिर उसमें भी डीवीआर शेयर्स, सो ये सब चीज़ें समझेंगे। अब देखो, जैसा कि मैंने आपको बताया कि इन्होंने बोल तो दिया है कि हम वेटेज दे रहे हैं, पर वेटेज इतना वेग है, इतना ज़्यादा ब्रॉड है कि उस वेटेज का मतलब ही नहीं बचता। इन्होंने ये तो बोला है कि हाँ हम वेटेज दे रहे हैं, पच्चीस से चालीस परसेंट इस पे आएगा। अब लेकिन पच्चीस से चालीस परसेंट यानी बहुत बड़ा वेटेज है, पंद्रह परसेंट का डिफरेंस है। सो that means पच्चीस मार्क्स से चालीस मार्क आएगा क्या? सो नहीं, ये सिक्सटी मार्क्स में से बताया है, ठीक है। सो सिक्सटी में से पच्चीस से चालीस percent, twenty five to forty percent इसमें आएगा, फिर twenty five to thirty five percent इन पे आएगा, and thirty five to forty percent ये चीज़ों पे आएगा। सो, किस पे कितना इंपॉर्टेंस है, क्या देना, कितना इंपॉर्टेंस देना, वो भी मैं आपको बता दूंगा। यहाँ पे इन्होंने बना के तो दिया है, बट फिर भी इससे अच्छी तरह से मैं बता दूंगा, क्योंकि ये इतना वेग है कि पच्चीस से चालीस परसेंट, पच्चीस से पैंतीस परसेंट, थर्टी फाइव परसेंट तक, थर्टी फाइव टू फोर्टी परसेंट, ये थोड़ा कम है यहाँ पे, क्योंकि एक पक्का क्वेश्चन आते ही हैं ये तीनों चैप्टर में। इनफैक्ट ये और ये, इन पे पक्का क्वेश्चन आएंगे, और मैं यहाँ तक बता दूंगा आपको कौन से क्वेश्चन आएंगे। तो ऐसा सीए एग्जाम्स में जनरली होता नहीं, बट मैं आपको इतना बता दूंगा कि ये क्वेश्चन ज़रूर आएंगे, तो वो वाले क्वेश्चन ज़रूर करना, वो एक्सपीरियंस से होता है। तो और ninety percent, in fact ninety nine percent cases में आप देखोगे मैंने बोला हूँ ये आएंगे तो आ जाएंगे, ठीक है। सो वो एग्जाम में ज़रूर आएंगे। सो वो चीज़ों पे आपको फोकस करना है। तो ये दो चैप्टर जैसे मैंने बताया, तो मैं पढ़ाते पढ़ाते और बताऊंगा कि कौन से चैप्टर में कौन सी चीज़ इंपॉर्टेंट है, कौन सी नहीं है, और कौन सी आने के ज़्यादा चांसेस हैं। सो ये सब पढ़ाते पढ़ाते ही पूरा कवर होते जाएगा कि कौन सा मोस्ट इंपॉर्टेंट सेक्शन है। सेक्शंस याद होते जाएंगे, तो यहाँ पे वैसे मैं सेक्शंस याद रखने बोलता नहीं हूँ, मेरा एक वैसे तरीका है कि मैं रटने पे फोकस नहीं करता, पर जिस हिसाब से पढ़ेंगे ना हम, आपको सेक्शंस याद हो जाएंगे, आपको उसकी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं। क्या याद रखाना क्या नहीं वो मैं देख लूँगा, ठीक है। तो मैं आपको बताते भी जाऊँगा और आपको ऑटोमेटिकली चीज़ें याद होते जाएगी। सो, याद रखना, सेक्शन कैसे रटना, इसके ऊपर भी आपको फोकस नहीं करना है। जितने इंपॉर्टेंट सेक्शंस होंगे सब आपको मुंह जबानी याद रहेंगे। मैं बोलूँगा राइट शेयर्स, आप बोलेंगे सेक्शन 62, ऐसे एकदम याद रहेंगे आपको, परफेक्ट एकदम। सो, उसकी भी आपको फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, तो वो आप मेरे पे छोड़ सकते हैं। तो क्या याद रखाना क्या नहीं रखाना ये मेरे ऊपर डिपेंड करता है। जैसे आपको याद होंगे फाउंडेशन लेवल पे कुछ सेक्शंस याद हुए आपको कंपनीज एक्ट के, क्योंकि मैं वो चाहता था। कुछ केस लॉज याद हुए, इतने सारे केस लॉ थे लेकिन वही केस लॉज याद हुए जो मैं रखाना चाहता था। वैसे यहाँ पे होगा, यहाँ भी केस लॉज होंगे, यहाँ भी बहुत सारे सेक्शंस होंगे और यहाँ पे मैं सेक्शंस याद रखा दूंगा, ऑटोमेटिकली ये हो जाएगा। तो आपको उसके लिए एडिशनल कोई मेहनत करने की आवश्यकता नहीं है, ठीक है। बस वही है कि साथ साथ में आप चीज़ें बनाते जाओगे, लिखते जाओगे, जो भी मैं यहाँ पे बताऊँगा वो चीज़ें आप बनाते जाओगे, ठीक है। फिर वो भले ही सेक्शन की लिस्ट होगी तो वो भी आप बनाओगे, वो भी आप अपने वर्ड्स में लिखोगे, अपने शब्दों में लिखोगे, ठीक है। फिर सेकेंड जो पार्ट है, <clears throat> जैसा कि मैंने आपको बताया कि इसमें हम कॉन्ट्रैक्ट एक्ट देखेंगे। कॉन्ट्रैक्ट एक्ट में 30 टू 35 मार्क का वेटेज दिया गया है। फिर negotiable instruments act 20 to 35 marks, तो अगेन 35 तो कांस्टेंट रखा बट 20 यानी कम भी आ सकता है इससे। सो, ये बहुत ही आसान है, जैसा कि मैंने आपको बोला कि आपको मार्क्स यहाँ पे बिल्कुल लूज नहीं करना है। यहाँ तो आपने पूरा 100 में से 100 मिलना चाहिए, यानी 5 मार्क का क्वेश्चन है तो 5 में से 5 का ट्राई करो, 5 में से 5 नहीं मिलेंगे 4.5 मिलेंगे, लेकिन ट्राई पूरा करना है। और 5 में से 5 मिलते हैं। इंटरमीडिएट में कई बच्चे ऐसे हैं जो 80, 85, 88 तक के मार्क्स स्कोर कर चुके हैं। तो कई मेरे स्टूडेंट्स हैं जिन्होंने इवन 88 तक के मार्क्स स्कोर किया है। तो कहीं ना कहीं तो 100% मिला होगा, तभी 88 मार्क्स पॉसिबल है, नहीं तो 88 मार्क्स पॉसिबल नहीं है। सो 88 तक स्कोर करना यानी बहुत बड़ी बात हो गई सीए एग्जाम्स के हिसाब से। सो, लेकिन लोगों ने किया है और एक बार नहीं कई बार किया है। हर एग्जाम में एक बच्चा तो होता ही है जो 80 प्लस लाता है, तो एक बच्चा हमेशा रहता है। सो, वो 80 प्लस क्यों ला पाता है? क्योंकि भाई उसने प्रॉपर तरीके से पढ़ा है और कहीं ना कहीं उसने पूरे मार्क्स स्कोर किया है 100%। अब यहाँ तो ऐसी दिक्कत भी नहीं है ना जो अपन कई बार ब्लेम कर देते थे, अपन बोलते थे यार वो इंग्लिश में मार्क्स कट जाते हैं, लॉ तो बहुत अच्छा है, इंग्लिश में मार्क्स डूबते हैं, होता था ना ऐसा। <laughs> तो अपन इंग्लिश को डुबा देते थे, इंग्लिश के ऊपर ब्लेम डाल देते थे। तो ऐसा यहाँ पे नहीं कर सकते आप, यहाँ तो क्योंकि पूरा लॉ ही है तो पूरा 100 मार्क्स का आपको लॉ पढ़ना है।
सो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट रहेगा, फिर नेगोशिएबल इंस्ट्रूमेंट्स एक्ट का 20 टू 35% का वेटेज दिया हुआ है, फिर general clauses act 15 to 25 and, uh, interpretation of statute 15 to 25। In fact मुझसे अगर आप पूछो, मैं मार्क्स के हिसाब से आपको बता दूंगा कि कितने मार्क्स इसमें आने वाले हैं। अभी नहीं, पढ़ते पढ़ते जब अपन इसको पढ़ेंगे आगे चल के मैं आपको बताऊंगा इसमें से इतने मार्क का क्वेश्चन पक्का है और वो भी कौन से पार्ट पे आएगा। हाँ, कई बार ऐसा नहीं होगा कि एग्जैक्टली मैं बताऊं यही क्वेश्चन आएगा, मैं क्वेश्चन की बात नहीं कर रहा हूँ, वो मैं बता ही नहीं सकता, कोई नहीं बता सकता कि यही क्वेश्चन आएगा। हाँ, मैं ये बता सकता हूँ ये टॉपिक आएगा, तो ये टॉपिक में क्या पूछेंगे वो नहीं पता, बट टॉपिक वो आएगा बता दिया तो दैट इज ऑल्सो सफिशिएंट। कई बार वो टॉपिक में एक ही कॉन्सेप्ट होगा तो वही टॉपिक बता दिया तो वो तो पक्का आने वाला है 100%। सो ऐसा होगा। सो आपको इसीलिए उसकी भी फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। तो सब चीज़ कैसे पढ़ना क्या करना ये अपन देखते जाएंगे। सो ये इंडेक्स है, वैसे ये आपको अलग से मिलेगा, जो शॉर्ट नोट्स है उसमें आपको ये भी बना के दिया हुआ है और पीछे के पेजेस में एक लिस्ट ऑफ सेक्शंस भी आपको मिल जाएगी। सो आपको ये स्क्रीनशॉट लेने की वैसे आवश्यकता नहीं है, और आप चाहो तो आपको ये ICAI की वेबसाइट पे भी अवेलेबल हो जाएगा। अब इसके बाद पढ़ेंगे कैसे ये भी बता देता हूँ। तो देखो, आपका जो ये शॉर्ट नोट्स है, ये शॉर्ट नोट्स का इंडेक्स है, सिर्फ 95 पेजेस में पूरा लॉ कंप्लीट हो रहा है, जिसकी आपको 4 बुक्स मिल रही हैं। अभी जब आप बुक देखोगे ना, आपको लगेगा सर इतनी बड़ी बुक्स, ये बुक्स जो मैं 4 बुक्स बोल रहा हूँ, 5 बुक्स बोल रहा हूँ, ये कोई ऐसा नहीं है कि छोटी छोटी सी बुक्स हैं, वो बुक्स भी बड़ी बड़ी है, मोटी मोटी बुक्स हैं। तो आपको लग रहा होगा सर कैसे पढ़ेंगे, पढ़ लोगे आप, तो आप बस भरोसा रखो, पढ़ लोगे। आपने तो फाउंडेशन में भी सोचा था ना कि सर इतनी बड़ी बुक कैसे पढ़ लेंगे हम एक दिन में, लेकिन आपने पूरा लॉ एक दिन में कंप्लीट किया इंक्लूडिंग इंग्लिश। बस यहाँ भी हो जाएगा। तो आपको फिक्र नहीं करना है, वो चीज़ें अपन बराबर, अ, प्रैक्टिस करेंगे, बराबर अपन आगे बढ़ेंगे। सो पूरा प्लान है मेरे पास, आपको बस वो प्लान को एग्जीक्यूट करना है साथ साथ में, ठीक है। सो आपको फिक्र नहीं करना है, जो भी चीज़ें हैं ऑलरेडी चीज़ें कवर होती जाएगी। आखिरी टाइम के लिए आपके पास शॉर्ट नोट्स भी रहेंगे, वो शॉर्ट नोट्स के हिसाब से सब चीज़ें और आसानी से कवर हो जाएगी, ठीक है। सो अब वापस आते हैं। अब जैसा कि मैंने आपको बताया कि हम पढ़ेंगे मेनली कॉन्ट्रैक्ट एक्ट के बारे में। पहले हम चालू करेंगे कॉन्ट्रैक्ट एक्ट, उसमें भी इंडेमनिटी गारंटी या बेलमेंट प्लेज से चालू करेंगे। तो ये कॉन्ट्रैक्ट एक्ट जो है इसके बारे में अपन चर्चा चालू करेंगे। बट ऑफ कोर्स उसके पहले मैं कुछ और जनरल बातें भी बताता हूँ कि कानून क्या है, क्यों आया, सेक्शंस क्या हैं, सब सेक्शंस क्या हैं, ये चीज़ें भी हम देखेंगे। तो ये भी कवर करना ज़रूरी होता है, सेक्शन, सब सेक्शन, क्लॉजेस। तो ये अभी मैं पढ़ाना चालू नहीं करूँगा, अगली क्लास में अपन ये चीज़ें देखेंगे। अभी सिर्फ मैं बता रहा हूँ कि हम पढ़ेंगे कैसे। अब ये जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है, वैसे तो आपको पता है काफ़ी चीज़ें, बट हम यहाँ पे जैसे चालू करेंगे, फ़िलहाल हम बहुत स्लो स्पीड में चलेंगे, क्योंकि आप अभी वैसे भी रिजल्ट आने का है उसके पहले ही आप अगर क्लासेस लगा रहे हैं तो आप भी एक्सपेक्ट करेंगे कि एकदम से बहुत ज़्यादा प्रेशर ना आए, तो आप पहले धीरे-धीरे चालू करना चाहेंगे। इसके अलावा आगे <coughs> सॉरी आगे चल के जो दूसरे बच्चे रहेंगे जिन लोगों ने अभी क्लासेस ज्वाइन नहीं किए, अल्टीमेटली उनको भी ज्वाइन करना है, सो उनको भी फिर साथ में पढ़ना पड़ेगा, बट उनके ऊपर प्रेशर आ जाएगा। सो इसीलिए अभी की बैच आपने ज्वाइन किए तो ये तो बहुत अच्छी बात हो गई, क्योंकि उसमें आपको एक प्रेशर नहीं आएगा, आप आसानी से हंसते खेलते ये चीज़ें कर लेंगे। और अभी जैसा मैंने बताया कि अभी अपन जो भी क्लास लेंगे थोड़ी शॉर्ट लेंगे, अपन लगभग वन आवर की क्लास लेंगे, वन आवर या वन आवर फिफ्टीन मिनट्स हो गया, तो उतने की क्लास लेंगे अभी शुरुआत में। तो एकदम डेढ़ घंटे की क्लास अभी चालू नहीं करेंगे, क्योंकि अभी से अगर अपन ने उतना लंबा चालू किया तो वैसे ही आप सुबह से बैठे हैं तो और तकलीफ जाएगी, आपका कंसंट्रेशन अभी उतना नहीं बनता है। शुरुआत की बात है ना, अभी आपको आदत नहीं है इतने देर बैठने की, धीरे धीरे आदत डलती है। सो शुरुआत में थोड़ी तकलीफ जाती है पर बाद में फ़र्क नहीं पड़ता। सो ये जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है ये अभी सिर्फ एक घंटा हम रोज़ पढ़ेंगे, वन आवर की क्लास लेंगे, वन आवर से वन आवर फिफ्टीन मिनट्स के बीच में, ठीक है। सो इतनी देर ही हम अभी पढ़ेंगे और आप उतना साथ साथ में आसानी से कवर कर सकेंगे। इसके बाद फिर जब रिजल्ट्स आ जाएंगे फिर अपना एकदम रेगुलर क्लास होगी जो कि बराबर एक घंटा तीस मिनट की रहेगी। तो चालू होगी बराबर दो बज के पंद्रह मिनट में और ख़त्म होगी तीन बज के पैंतालीस मिनट में, ठीक है। अगर आगे थोड़ी ज़रूरत पड़ती है, जैसा कि आपको पता है कि आपके जो कोर्सेस हैं उनको कंप्लीट भी करना है और रिजल्ट्स अभी के लेट हुए हैं, that does not mean कि आगे की बैच जो है वो भी लेट आएगी या आगे की जो एग्ज़ाम है वो लेट होगी। सो आगे की एग्ज़ाम पोस्टपोन होती या नहीं होती ये हमको नहीं पता, और इसीलिए हमको कोर्स बराबर टाइम के हिसाब से कंप्लीट करना है। तो अगर आगे लगता है तो हम इसको फिर टू फिफ्टीन से लेके फोर तक भी ले जा सकते हैं, तो चार बजे तक के मैक्सिमम, ठीक है। तो ये मैं अभी बता दे रहा हूँ आपको। सो अभी अपन धीरे धीरे चालू करेंगे, धीरे धीरे चीज़ें समझेंगे, सीखेंगे। बहुत सारी चीज़ें ऑलरेडी आपको पता है, बट फिर भी हम उसको और डीप में जाके समझेंगे। अब जैसे मेमोरेंडम आर्टिकल्स पता है, बट वो कैसे चेंज किए जाते हैं, उसकी क्या प्रोसेस है, इस पे क्वेश्चन आते हैं, तो वो चीज़ हमको समझना है। अब कुछ जनरल बातें बता देता हूँ। एक्ट वगैरह क्यों बनता है, वैसे जिन्होंने फाउंडेशन मुझसे पढ़ा है उनको बताया हूँ, फिर से बता रहा हूँ कि हर चीज़ के पीछे लॉजिक होता है। जैसे कोई भी कानून है उसके पीछे एक मेन डिफ़िकल्टी थी, एक दिक्कत थी, उसको सॉल्व करने के लिए कानून बना है। जैसे कि एक प्रॉब्लम हुई, आपको याद होगा कौन सी, एक्सीडेंट्स।
क्योंकि पुराने ज़माने में गाड़ियाँ कम होती थी, एक्सीडेंट्स के सवाल नहीं था। धीरे धीरे ज़माना बदला, लोग बढ़ गए, गाड़ियाँ आने लगी और गाड़ियाँ आने लगी रास्ते पे, सड़क पे, तो एक्सीडेंट्स होने लगे। कोई कानून नहीं था उस टाइम पे, ऐसा नहीं था कि आप लेफ्ट हैंड साइड से चलेंगे, रेड लाइट रहेगी तो रुकेंगे। तो कोई भी कहीं से भी गाड़ी चला रहा है, कोई रेड लाइट का कोई रूल नहीं है, इधर से एक भाग रहा है, उधर से दूसरा आ रहा है, एक दूसरे को ठोक रहे हैं, कोई रास्ते पे बीच पे पैदल चल रहा है बीच रास्ते में, तो तकलीफ जाने लगी। इसीलिए इसको सॉल्व करने के लिए सॉल्यूशन के रूप में कुछ रूल्स बनाए गए जिनको लिखा गया एक बुक में, जिसको हम बोलते हैं बिल। इसमें रूल्स लिखे गए कि भाई जो भी गाड़ी चलाएगा वो अपने लेफ्ट हैंड साइड से चलाएगा, तो एक दिक्कत ख़त्म हो गई कि दोनों आमने सामने आ रहे हैं, ऐसी प्रॉब्लम नहीं है। फिर रेड लाइट रहेगी तो रुकेंगे, ग्रीन रहेगी तो चलेंगे, ऐसे रूल्स बनाए गए। जो पैदल चल रहे हैं वो कोने से चलेंगे, उनके लिए अलग से एक फुटपाथ बनाया जाएगा। फिर जेब्रा क्रॉसिंग से क्रॉसिंग करेंगे, तो ये सब रूल्स बनाए गए। बट ये रूल्स को मानेगा कौन? सब बोलेंगे मैं अपने रूल्स बनाता हूँ, तुम जाओ लेफ्ट साइड से, मैं तो राइट साइड से गाड़ी चलाऊंगा, तो इसीलिए दिक्कत हो सकती है। तो इसीलिए इसको कानूनी वैधता देने के लिए, वैलिडिटी देने के लिए इसको पास किया both the houses of parliament में, हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट। अभी ये जो बता रहा हूँ ना, ये अभी बहुत काम आने वाला है आपको। कब? जब हम आगे इंटरप्रिटेशन वगैरह पढ़ेंगे, क्योंकि मैं वहाँ पे आपको बोलूँगा कानून कौन बनाता है, सो आपको याद होना चाहिए कानून बनाता है पार्लियामेंट, कानून सरकार नहीं बनाती। भले ही मोदी जी कितना भी चिल्लाएं कि हमने कानून बनाया है, तो नहीं, कानून बनाता है पार्लियामेंट। हाँ, ये रूल्स जो है, ये रूल्स ज़रूर गवर्नमेंट बनवाती है, बट अल्टीमेटली कानून तब बनता है जब पार्लियामेंट में पास होता है, Lok Sabha and Rajya Sabha, both the houses of parliament. यहाँ पक्ष भी होगा, विपक्ष भी होगा, इसके ऊपर वोटिंग करेंगे और वोटिंग करने के बाद कानून बनता है। सो, कानून बनने के लिए पहले दोनों जो हाउसेस ऑफ पार्लियामेंट है उसमें पास होता है। इसके बाद भी इसको इसको एक प्रेसिडेंट की एसेंट मिलना चाहिए, प्रेसिडेंट्स एसेंट। एसेंट का क्या मतलब है? प्रेसिडेंट इस पे साइन करते हैं। President is the first person of India. वो अगर साइन कर देते हैं तो मान लिया जाता है कि इसमें कुछ गड़बड़ नहीं है, एक सही प्रकार से बनाया गया है कानून है, और इसको नाम दिया जाता है मोटर व्हीकल्स एक्ट।
वैसे ही दिक्कत आने लगी, लोग कंपनी बनाते थे और फ्रॉड करते थे, लोग एक दूसरे को चीट करते थे। लोगों ने कंपनी बनाया, समझो मैंने कंपनी बनाया, पब्लिक इशू किया, लोगों से पैसा ले लिया और फिर मैं भाग गया, गायब हो गया। या कंपनी बनाया और कोई कॉन्ट्रैक्ट किया, बाद में बोला कि मैंने तो कॉन्ट्रैक्ट नहीं किया, कंपनी ने किया है, क्योंकि company is a separate person. तो इस प्रकार से दिक्कत आने लगी कि कंपनी के साथ, कंपनी के नाम से कॉन्ट्रैक्ट कर लिए, लोन ले लिए, रीपे नहीं कर रहे हैं। तो इसीलिए एक कानून बनाया गया, कंपनीज एक्ट। सो ये क्यों बनाया गया? ये बनाया गया जो भी दिक्कत थी फ्रॉड, इसको दूर करने के लिए। ये भी ऐसे ही बनेगा, इसमें भी both the houses of parliament में पास होगा, प्रेसिडेंट इस पे असेंट देंगे और इसका भी एक नाम दिया जाएगा, जैसे यहाँ कंपनीज एक्ट है। ठीक है, पहले 1956 का एक एक्ट था, अब लेकिन हम जो पढ़ते हैं, हम पढ़ते हैं 2013 का एक्ट। क्यों? क्योंकि वक्त के साथ प्रॉब्लम बदलती है और प्रॉब्लम बदलती है तो सॉल्यूशन बदलना पड़ता है, सॉल्यूशंस भी चेंज होते हैं। तो यहाँ पे भी सॉल्यूशन चेंज करना ज़रूरी है। अगर प्रॉब्लम बदल गए, जैसे एक टाइम पे एक्सीडेंट्स प्रॉब्लम थी, बट अब प्रॉब्लम हो गई समझो पॉल्यूशन, पॉल्यूशन प्रॉब्लम हो गई, पार्किंग प्रॉब्लम हो गई, तो आपको उस हिसाब से ये रूल्स बदलना पड़ेगा। और वही चीज़ बाकी के एक्ट में भी होती है, फ्रॉड अलग हो गए, चेंज हो गए, कुछ रूल्स बदल गए, उस हिसाब से आपको सॉल्यूशंस बदलना पड़ेगा और इसीलिए कानून बदलते दिखते हैं। कानून जो होते हैं ये एक्ट के फॉर्म में लिखे जाते हैं, एक्ट में सेक्शंस होते हैं। बाद में वैसे जब हम कंपनीज एक्ट चालू करेंगे, इनफैक्ट कंपनीज एक्ट भी होने के बाद मैं आपको बेयर एक्ट की एक एक्चुअल कॉपी ला के बताऊंगा, जिसमें हम देखेंगे कि कैसे लिखा जाता है, चैप्टर्स हैं, सेक्शंस हैं, ये सब लिखे होते हैं। तो सेक्शन वाइज लिखा जाता है वो, ताकि कल चलकर अगर मुझे कोर्ट करना है, कल चल के झगड़ा हो रहा है, कोर्ट में मैं दलील पेश कर रहा हूँ, मैं कोर्ट में आर्ग्यू कर रहा हूँ, तो वहाँ पे मुझे कोर्ट करना है कि कंपनीज एक्ट में ऐसा लिखा है, तो मैं कैसे करूँगा? सेक्शन नंबर से, कि कंपनीज एक्ट के सेक्शन नंबर 25 में ऐसा ऐसा बताया हुआ है। सो, यहाँ पे कोट करना आसान हो जाता है। फिर कैसी भी बुक हो, बड़ी बुक हो, छोटी बुक हो, सो सेक्शन 25 सेम बोलेगा। सो पेज नंबर से कोट नहीं करते हम, सो हम कैसे कोट करते हैं? सेक्शन से। अब यहाँ जैसे आप और मैं एक ही बुक पढ़ रहे हैं तो ठीक है, लेकिन आपकी बुक अलग है, मेरी बुक अलग है, तो कैसे पता लगेगा? सो सेक्शन नंबर से। आप मॉड्यूल में पढ़ रहे हैं, मैं अपनी बुक में पढ़ रहा हूँ, सो सेक्शन नंबर तो सेम ही रहेंगे, भले ही पेज नंबर बदल जाए, लाइन नंबर बदल जाए, पैराग्राफ बदल जाए, बट मेन जो सेक्शन नंबर है वो सेम रहेंगे।
हम यहाँ पे जो सेक्शंस पढ़ते हैं इसको भी मैं और डीप में समझाऊंगा। जैसे आपको शायद मैंने बताया होगा सेक्शन टू है, उसमें ऐसा इलेवन लिखा है, तो ये सेक्शन टू सबसेक्शन इलेवन नहीं है, ये सेक्शन टू क्लॉज इलेवन कहलाता है। तो ये भी मैं बताऊंगा कि इसको मैं क्लॉज क्यों बोलता हूँ, और वहीं जब मैं सेक्शन थ्री सेवन पढ़ूंगा तो इसको मैं सबसेक्शन बोलूँगा। तो ये क्यों होता है, ये चीज़ें भी हम देखेंगे। ये चीज़ें भी काफ़ी लोगों को नहीं पता होती, तो ये चीज़ें बट पता होनी चाहिए। सो, कहीं क्लॉज बोलेंगे हम इसको, कहीं इसको सबसेक्शन बोलेंगे। सो ये ऐसा क्यों है, सो ये अपन देखेंगे, ठीक है। सो आज जैसा मैंने आपको बोला कि आज अपन इसके ऊपर चर्चा नहीं करते, आज अपन पढ़ाई चालू नहीं करेंगे, कल की क्लास में अपन एक्चुअली चालू करेंगे जो कॉन्ट्रैक्ट एक्ट है उससे। सो आपको क्या क्या लेके आना है, तो जैसा मैंने आपको बताया एक टेक्स्ट बुक है, वो टेक्स्ट बुक लाना है। क्वेश्चन बैंक आपको कुछ दिन बाद मिलेगी, अभी फ़िलहाल टेक्स्ट बुक है। टेक्स्ट बुक हम पहले पढ़ना चालू करेंगे, कॉन्सेप्ट समझना चालू करेंगे, इसके बाद फिर क्वेश्चन बैंक में जो क्वेश्चंस दिए हैं वो अपन सॉल्व करेंगे। तो मैं आपको बताते जाऊंगा, ऑफ कोर्स यहाँ पे पूरा सॉल्व नहीं कर सकते अपन, बट मैं बताते जाऊंगा। और उसमें विथ सॉल्यूशंस दिए हैं। Question bank does not mean कि सिर्फ उसमें क्वेश्चंस दिए हैं, विथ आंसर्स दिया हूँ मैंने। सो, जहाँ पूरा डिटेल्ड आंसर की रिक्वायरमेंट है वहाँ पूरे डिटेल्ड आंसर हैं, जहाँ पे सिर्फ हिंट दे के काम हो जाता है वहाँ हिंट दी है, पर ज़्यादातर जगह आप देखोगे उसमें डिटेल्ड आंसर्स दिखेंगे आपको, ठीक है। सो आपको वो पर्टिकुलर क्वेश्चन बैंक बहुत काम आने वाली है। आगे चल के अगर समझो अपनी पढ़ाई नहीं हो पा रही है, सिर्फ क्वेश्चन बैंक भी कर लिया ना तो बहुत हो जाएगा। सो देखेंगे अपन, अभी फ़िलहाल उसके ऊपर चर्चा नहीं करते हैं। हम अगली क्लास में बेसिकली जो चैप्टर है उससे चालू करेंगे, कॉन्ट्रैक्ट एक्ट से चालू करेंगे। और <clears throat> यहाँ तक कोई आपको अगर डाउट होगा तो आप पूछ सकते हैं, या कोई क्लैरिफिकेशन होगा जो आपको पता करना होगा। आर्टिकलशिप वगैरह तो खैर बात की बात हो गई, एक ग्रुप या दो ग्रुप ऐसे कोई भी सवाल होंगे सो वो भी आप मुझसे पूछ सकते हैं। दोनों ग्रुप करना चाहिए, एक ग्रुप करना चाहिए, तो वैसे भी सवाल आते हैं आपके मन में। तो कोई भी डाउट है तो आप मुझसे पूछ सकते हैं। कोई भी डाउट, माइक ऑन कर सकते हैं आप। चलो, तो कोई डाउट तो नहीं दिख रहा है, तो आज की क्लास में जल्दी ख़त्म करूंगा जैसा मैंने आपको बताया था, और अगली क्लास में अपन एक्चुअल पढ़ाई चालू करेंगे। अभी थोड़ा स्लो चलेंगे और फिर जैसे ही आपके रिजल्ट्स आ जाएंगे तो फिर अपन अपनी स्पीड जो है वो पिकअप करेंगे। और बीच में मैं भी एक दो जगह छुट्टी भी देने वाला हूँ, जैसे कि एक दो रिक्वायरमेंट है, कहीं जाना है, कुछ है, तो उसमें बीच में छुट्टी भी रहेगी, ठीक है। सो आज की क्लास को यहाँ पे कंक्लूड करते हैं। चलिए, thank you.